जय हिंद दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों आज का जो हमारा लेक्चर होगा वो होगा गणित पर, और आज का जो हमारा लेक्चर होगा दोस्तों वो होगा लेक्चर इक्कीस। तो दोस्तों आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिए, क्वेश्चन को अच्छे से समझने का प्रयास कीजिए। दोस्तों आज का गणित में जो हमने चैप्टर चुना है वो है pai chart. तो दोस्तों pai chart से बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं हमें परीक्षाओं में। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं, इस समय हमारा चल रहा है special pet math class, जिसमें दोस्तों pai chart से क्वेश्चन बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिए और pai chart का जो मैं क्वेश्चन बताने जा रहा हूं उसको अच्छे से समझने का प्रयास कीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन जो कि graf की व्याख्या एवं विशेषण पे है। इसमें आपको एक चार्ट दिख रहा होगा जिसमें दोस्तों दर्शाया गया है कि बचत जो है अठारह परसेंट है, शिक्षा पंद्रह परसेंट है, भोजन बीस परसेंट, किराया पंद्रह परसेंट, कपड़ा पाँच परसेंट, परिवहन दस परसेंट और अन्य सत्रह परसेंट हैं। और साथ ही में दोस्तों यहाँ व्यक्ति की कुल आय सोलह हज़ार रुपये है, यानी वो व्यक्ति सोलह हज़ार रुपये कमा रहा है और खर्च यानी उसका क्या है, ये पॉइंट है उसके लाइफ का, कितना शिक्षा पे कर रहा है खर्च, भोजन पे कितना खर्च कर रहा है, किराया पे कितना दे रहा है, बचत कितना कर रहा है, ये सभी उसके जीवन का ब्यौरा देता है। क्लियर है ये graf. और इसमें तीन क्वेश्चन दोस्तों हैं, इस pai chart में तीन क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन। और यहाँ जो आपको एक क्वेश्चन दिख रहा है ये आपके लिए है जो कि होमवर्क है। क्लियर है दोस्तों? आइए दोस्तों प्रश्न को हल करते हैं और आंसर लाते हैं। सबसे पहला प्रश्न क्या है, आइए देखते हैं, पहले पढ़ते हैं। प्रश्न है व्यक्ति की मासिक बचत क्या होगी, यानी उस व्यक्ति की मासिक बचत कितने रुपए होगी। तो दोस्तों यहाँ पर हमें मासिक बचत ज्ञात करना है, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं कि मासिक बचत मासिक बचत बराबर, क्लियर है? तो व्यक्ति की मासिक बचत बराबर या मासिक बचत बराबर, देखिए व्यक्ति की कुल आय कितना है सोलह हजार, तो यहाँ आप सोलह हजार लिख दीजिए, लिख दिए हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है, बचत ज्ञात करने, बचत बोल रहा है ना। अब बचत कितना है, देखिए अठारह परसेंट, बचत बोल रहा है ना, तो बचत वाला देखिए कितना पर कर रहा है, वो अठारह परसेंट कर रहा है। तो यहाँ पर का कितना लिख देंगे, अठारह प्रतिशत बन गया। अब इसको सॉल्यूशन करना है, आइए सॉल्यूशन करके आंसर लाते हैं। सोलह हजार गुणे अठारह, परसेंटेज हटाएंगे तो बटे कितना हुआ दोस्तों, सौ हो गया। एक शून्य एक शून्य, ये शून्य इससे कट गया। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, एक सौ साठ गुणे अठारह, चलिए गुणा करके देखते हैं क्या आता है आंसर। तो लिख दीजिए सोलह और अठारह गुणा करना है। अठारह छक्का कितना होता है दोस्तों, एक सौ आठ होता है, अठारह के अठारह होता है। इस तरीके से आठ आठ यानी दो सौ अट्ठासी होगा और एक शून्य है यहाँ पर। इस तरीके से दो हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये वो क्या कर रहा है, उसके महीने की बचत है। यहाँ परसेंटेज में था और यहाँ पर रुपए में आ गया। तो महीने का कितना वो बचा रहा है, दो हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये बचा रहा है। आया समझ में? बिल्कुल आसान है दोस्तों, आपको घबराना नहीं है। इसको जल्दी से अपनी कॉपी मिटा दिए और अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसको मिटाते हैं। आशा है कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्ति द्वारा कपड़ों पर किया गया व्यय परिवहन पर किए गए व्यय से कितना कम है। सबसे पहले हम कपड़ों पर किए गए व्यय को निकालेंगे, फिर परिवहन पर किए गए व्यय को निकालेंगे, फिर उसके बाद दोनों का हम माइनस करेंगे और आंसर की प्राप्त करेंगे। आइए पहले हमें क्या निकालना है, कपड़ों पर किया गया व्यय। तो यहाँ लिख दीजिए कपड़ों पर किया गया व्यय। बढ़िया से समझिएगा दोस्तों, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए अब हम ढूंढते हैं कुल व्यक्ति की आय कितना है, सोलह हजार। तो हमने सोलह हजार यहाँ पर लिख दिया। अब देखते हैं कपड़ा बोल रहा है, तो कपड़ा पर कितना व्यय कर रहा है वो देखिए, यहाँ कपड़ा है ना, कितना परसेंट है, पाँच परसेंट दिख रहा है ना कपड़ा, कपड़ा पर कितना कर रहा है, पाँच परसेंट ना, तो यहाँ पर आप ऐसे लिख देंगे, यहाँ पर पाँच प्रतिशत लिख दिए हैं दोस्तों। अब जब लिख दिए हैं, अब इसको हम हल करते हैं। चलिए इसको हल करते हैं, क्लियर है। सोलह हजार गुणे परसेंटेज हटाएंगे, पाँच बट्टे कितना हुआ सौ हो गया, एक दो कैंसिल हो गया, सोलह पंचे कितना होता है अस्सी होता है, लेकिन एक शून्य यहाँ पर है, इस तरीके से आठ सौ रुपये कपड़े पर व्यय कर रहा है। अब दोस्तों परिवहन पर कितना व्यय करता है इसको निकालते हैं, तो लिख लीजिए परिवहन पर किया गया व्यय। लिख लिए हैं, चलिए लिख लिए हैं तो आइए फिर कितना व्यय उसकी आय है सोलह हजार। चलिए परिवहन ढूंढते हैं, दस परसेंट है तो यहाँ पर कितना लिखेंगे दस परसेंट। चलिए इसको परसेंटेज हटाते हैं, दस बटे कितना हुआ सौ हो गया, एक शून्य इससे कट गया, एक शून्य इससे कट गया, कितना हुआ दोस्तों सोलह सौ। तो परिवहन पे कितने खर्च कर रहा है सोलह सौ। अब लाना है, देखिए कितना कम है, कम बोल रहा है माइनस, यानी हम लिख सकते हैं अभीष्ट बराबर या अभिष्ट आंसर बराबर लिख सकते हैं सोलह सौ माइनस कितना लिख सकते हैं आठ सौ बराबर सोलह सौ में से आठ सौ घटाएंगे कितना हो दोस्तों, जल्दी बताइएगा, आठ सौ रुपये। यानी कहने का तात्पर्य अभिष्ट राशि कितनी निकली है दोस्तों आठ सौ रुपये। यहाँ राशि लिख दीजिए, क्लियर है, ये है राशि। तो इस तरीके दोस्तों अभिष्ट राशि कितनी है आठ सौ रुपये। ये दूसरे का हमारा क्लियर आंसर है, ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गया है। आइए दोस्तों इसको मिटाते हैं और नेक्स्ट अर्थात क्वेश्चन नंबर तीन को देखते हैं। इसको समझ गए हैं आप। आइए क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या है पढ़िए पहले और उसको तब हल करते हैं। प्रश्न है व्यक्ति द्वारा किराए व शिक्षा पर किए गए सम्मिलित व्यय, यानी किराया और शिक्षा दोनों का सम्मिलित निकालना है, क्या व्यय। परिवहन व भोजन पर किए गए सम्मिलित व्यय में क्या अनुपात है, समझ गए हैं। एक बार प्रश्न पढ़ लीजिए, व्यक्ति द्वारा किराए व शिक्षा पर किए गए व्यय और परिवहन व भोजन पर किए गए व्यय से क्या अनुपात है, अनुपात ज्ञात करना है, समझ गए हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिख लेंगे अभिष्ट है, क्या अभिष्ट अनुपात, अभिष्ट अनुपात बराबर क्या लिखेंगे कुल आय, समझते रहिए कुल आय का क्या कुल आय का किराया, किराया है ना, यहाँ देखिए कुल आय का किराया व भोजन पर किया गया व्यय, किया गया व्यय, ये क्लियर है, दिख रहा है। अब पूरे बटे यहां पर भी सेम ऐसे लिखना है, कुल आय का परिवहन, परिवहन है देखिए यहां पर परिवहन व भोजन, व भोजन पर किया गया व्यय, गया व्यय ये है। तो चलिए कुल आय बोला है, कुल आय कितना है सोलह हजार, तो यहाँ हमने सोलह हजार लिख दिया। अब देखिए सोलह हजार का लिख दीजिए फिर प्लस। अब देखिए किराया और भोजन बोला है, दोनों का सम्मिलित बोला है, तो किराया कितना जल्दी बताइए। देखिए इसमें ढूंढिए किराया कहाँ है, ये देखिए किराया मिल गया ना पंद्रह परसेंट, तो यहाँ पर हमने पंद्रह लिख दिया, पंद्रह परसेंट या ऐसे लिख दिया प्लस। अब उसके बाद बोला है क्या, भोजन का देखिए कितना है, भोजन कहाँ दिख रहा है आपको, ये देखिए भोजन कितना है दोस्तों, जल्दी बताइएगा, बीस परसेंट, बीस परसेंट है। एक मिनट, यहाँ पर देखिए किराया व शिक्षा है, यहाँ देखिए सो कहाँ मैं चला गया, ये देखिए शिक्षा है यहाँ पर, तो वही गड़बड़ हो जाता है हम लोग का, क्लियर जो दिख गया। तो शिक्षा का कितना है दोस्तों पाँच, पंद्रह परसेंट, ये देखिए शिक्षा का पंद्रह परसेंट। सेम नीचे वाला भी करेंगे, कुल आय कितना है सोलह हजार है, फिर का परिवहन कितना है ढूंढिए जल्दी से, परिवहन ढूंढिए दस परसेंट मिल गया। और देखिए उसके बाद क्या है भोजन, भोजन कितना है बीस परसेंट मिल गया, तो ये देखिए बीस परसेंट हो गया ना। अब जल्दी इसको हल कर दीजिए, सोलह हजार फिर का का मतलब गुणा होता है पंद्रह पंद्रह तीस, और परसेंट हटाएं बटे सौ हो गया। इसी तरीके से इसको भी कर देंगे, क्लियर है। सोलह हजार गुणे बीस दस तीस, परसेंट हटाएं दोस्तों कितना हो गया बटे सौ, कट कर दीजिए, ये हो गया, इससे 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 कैंसिल हो गया, सोलह से सोलह कैंसिल हो गया, हाँ ये पूरा कैंसिल हो गया। इस तरीके एक ऊपर बचा एक, यानी एक अनुपाते एक, ये हमारा क्लियर आंसर हो गया। है ना आसान? बिल्कुल आसान है दोस्तों। ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया है। लास्ट क्वेश्चन आपको जैसा का यहाँ पे दिख रहा है, प्रश्न क्या है इसको एक बार लिख देते हैं, इसको मिटा देते हैं तब लिखते हैं, क्योंकि शायद आप लोग को दिख नहीं रहे क्योंकि छोटा लिखा हुआ है। प्रश्न यही है, तीन हजार आठ सौ बयालीस का एक बटा दो प्लस यक्स का पंद्रह परसेंट बराबर दो हज़ार चार सौ उनचास। इसमें दोस्तों यक्स का मान निकालना है और हल करिए। इसमें चार ऑप्शन दिख रहा है, तीन हज़ार पाँच सौ बीस, तीन हज़ार दो सौ पचास, तीन हज़ार तीन सौ पचास, तीन हज़ार पाँच सौ चालीस। तो प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। आशा है कि जरूर जरूर आप इस प्रश्न का आंसर देंगे कमेंट बॉक्स में। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। हर संडे को pai chart का एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ताकि आपकी तैयारी में किसी प्रकार का दिक्कत का सामना ना झेलना पड़े। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलते हैं एक नए लेक्चर में और एक नई जानकारी के साथ। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।